जय हिंद दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ वैक्सीन, कोरोना वैक्सीन जो आपने लिया होगा, चाहे covaccine लिया है आपने, चाहे covishield लिया है, कुछ भी लिया है, तो आपको तीसरी डोज अब लेना पड़ेगा। तीसरी डोज आया है covaccine का और covishield का, ये लेना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसे Booster Dose भी कहा गया है। Booster Dose जो लास्ट डोज होता है उसे Booster Dose कहा गया है। जब तक Booster Dose आप नहीं लेते हैं वो बढ़िया तरीके से, पूर्ण तरीके से काम नहीं करता। कैसे लेना है, कहाँ लेना है, क्या इसके लिए पैसे लगेंगे, साठ वर्ष से ऊपर वालों के लिए क्या है, साठ वर्ष से नीचे वालों के लिए क्या है, सारी प्रक्रिया बताऊंगा, सारी बात बताऊंगा। ये दस अप्रैल से स्टार्ट भी हो चुका है, तो कहाँ कहाँ स्टार्ट हुआ है, कहाँ जाकर आपको लेना है, कितने दिनों बाद लेना, मैं सब कुछ बताऊंगा। मैंने आपको बताया कि सब कुछ बताऊंगा। ये वीडियो को लाइक करते जाइए आप, और आपसे आग्रह है, आपसे आग्रह कर रहा हूँ, निवेदन कर रहा हूँ कि पूरे वीडियो आप देखेंगे, आप पूरे वीडियो देखेंगे तभी सारी बातें समझ में आएगी, वरना आप भगा भगा कर देखेंगे, स्किप करके देखेंगे तो फिर इसे समझ नहीं पाएंगे। ये जो निर्देश सरकार की तरफ से आया है और ये डोज चालू किया गया है, ये सारे बात बताने जा रहा हूँ। सीधे आते हैं टॉपिक पर। आपको बता दूं कि ये जो Booster Dose है, ये Booster Dose है, ये साठ वर्ष से जो ऊपर वाले हैं, साठ वर्ष से जो ऊपर का जिसका एज है, सीनियर सिटीजन है, उनको फ्री में दिया जा रहा है, उनको फ्री में दिया जाएगा। लेकिन साठ वर्ष से जिनका नीचे के आयु है, अठारह वर्ष से लेकर साठ वर्ष के बीच में जिसकी आयु है, उससे पैसा पे करना पड़ेगा। ये Booster Dose फ्री में नहीं मिलने वाला है। ये भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से प्राइवेट सेंटर पर यह देने का निर्देश दिया गया है। ये सरकार की तरफ से नहीं दिया जाएगा, ये प्राइवेट सेंटर पर देने का निर्देश दिया गया है। ये नहीं कि सरकार जैसे दो डोज आपको फ्री दी है वैसे आप फ्री देगी, ऐसा नहीं है। वो सेंटर पर ही मिलेगा आपको, वो सेंटर अब प्राइवेट सेंटर होगा और वहां पर आपको तीसरी डोज लेने के लिए पैसे पे करने पड़ेंगे। जिन लोगों ने दो डोज ले रखा है, जिन लोगों ने दो डोज ले रखा है उसे तीसरा डोज लेना पड़ेगा। और जिन लोगों ने दो डोज नहीं लिया है, पहला डोज ले रखा है, वो दूसरा डोज लेंगे, उसके बाद तीसरी डोज। तो दूसरी डोज तो उन्हें फ्री मिलेगा, लेकिन तीसरी डोज के लिए उन्हें पैसा पे करना पड़ेगा। अब क्या पे करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। covishield अगर आपने ले रखा है, covishield, covishield आपने लिया है तो इसके लिए आपको छः सौ रुपया पे करना पड़ेगा। इसका Booster Dose लेंगे तो छः सौ रुपया पे करना पड़ेगा। इसके अलावा, इसके अलावा उस पर जो भी टैक्सेस आएंगे वो सारा आपको पे करना पड़ेगा। लेकिन covaccine आपने ले रखा है, आपने covaccine ले रखा है तो उसके लिए नौ सौ रुपया आपको पे करना पड़ेगा। नौ सौ रुपया और प्लस जो भी टैक्स आएगा वो टैक्सेस आपको पे करना पड़ेगा, मतलब नौ सौ रुपया और प्लस टैक्स। जो डोज आपने अभी तक लिया है, चाहे covaccine लिया है चाहे covishield लिया है, तो उसी का बूस्टर आपको पड़ेगा। ये नहीं कि बूस्टर एक ही है और सभी के लिए एक ही पड़ेगा, ऐसा नहीं है। जिस कंपनी का आपने वैक्सीन लिया है उसी कंपनी का आपको बूस्टर लेना पड़ेगा। अब इसके लिए आप बोलेंगे संपर्क कहाँ करें, कैसे पता चलेगा कि बूस्टर कहाँ मिल रहा है, कहाँ नहीं मिल रहा है, कहाँ लगेगा, तो इसके लिए क्या करें। तो आपको बता दूं कि जैसे आपने, जैसे आपने रजिस्ट्रेशन कराया था ऑनलाइन covishield लेने के लिए, चाहे covaccine लेने के लिए आपने रजिस्ट्रेशन कराया था, फिर आपको टाइम मिला था और आज जाकर वहां पर आपने वैक्सीन लिया था, इसी प्रकार से, इसी प्रकार से ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे सेंटर पर जाके आपने लिया था तो डायरेक्ट आप सेंटर पर भी जाकर ले सकते हैं। जैसे सेंटर पर जाके आपने लिया था वहाँ पे डोज, ऐसे ही अपने अपने सेंटर पर जाकर ले सकते हैं। सभी जगह सेंटर बनाया जाएगा, लेकिन वो सेंटर अब प्राइवेट दे दिया गया है। अब सरकार के हाथ में वो सेंटर नहीं है, प्राइवेट लोगों का दे दिया गया है, प्राइवेट संस्था को दे दिया गया है और वो आपको वैक्सीन लगाएगा, उसके बदले आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि यह Booster Dose जो है, चाहे covaxin का हो चाहे covishield का हो, ये लगभग ढाई करोड़ लोगों को लग चुका है। ढाई करोड़ लोगों को लग चुका है। तो आप बोलेंगे उन्हें कैसे लग गया, अभी तो हम लोगों को पता भी नहीं चला, अभी अभी पता चल रहा है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये ट्रायल में चल रहा था, एक साल से ये ट्रायल में चल रहा था। ढाई करोड़ लोगों को लगाया गया टेस्टिंग के तौर पे, तो वो सफल हो गया। ढाई करोड़ लोगों को जिनको लग गया वो सफल हो गया, उन्हें बिना पैसे के लगाया गया, बिना पैसों के लगाया गया, उनसे कोई पैसा नहीं लिया गया था। जो साठ साल से ऊपर के थे उनको लगा के ट्रायल किया गया। जब ये सफल हो गया है तो पूर्ण रूप से इसे लॉन्च किया गया है दस अप्रैल से, और दस अप्रैल से रेगुलर ये लगाया जाएगा। अब किन किन लोगों को लगाया जाएगा तो आपको बता दूं, जिनका जिनका नौ महीना नौ महीना हो गया हुआ है, जैसे कि आपने covishield लिया या covaxin लिया, तो दो डोज आप ले चुके हैं, तो तीसरी डोज के लिए आपको नौ महीना अंतराल होना चाहिए। नौ महीना अंतराल होना चाहिए। अगर नौ महीना आपका पूरा हो गया हुआ है तो आप ले सकते हैं, लेकिन नौ महीना पूरा नहीं हुआ है तो नौ महीना पूरा होने के बाद आपको लेना पड़ेगा। लेकिन जो पहला डोज ले चुके हैं उसे दूसरा डोज लेना पड़ेगा, उसके नौ महीने बाद लास्ट डोज आपको लेना पड़ेगा, जो पैसा पे करके लेना है, लेना जरूरी है। Delta variant, Omicron variant, X E variant, इस प्रकार का बहुत सारा वेरिएंट आ चुका है जो बहुत खतरनाक खतरनाक है। अगर ये Booster Dose आप नहीं लेते हैं तो फिर उससे नहीं लड़ पाएंगे। ये सरकार का कहना है, स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है। वो जो डोज मिला है वो कोरोना से लड़ा जा सकता है, लेकिन ये जो वेरिएंट है इन सभी से नहीं लड़ा जा सकता है, सिर्फ दो डोज लेकर। इसके लिए Booster Dose आपको लेना पड़ेगा। कोई भी हेल्थ वर्कर है उन्हें पैसा नहीं लगेगा, जैसे आशा वर्कर है, किसी हॉस्पिटल का स्टाफ है, नर्सिंग वर्कर है, नर्स है, इन लोगों को पैसा नहीं लगेगा। लेकिन इसके अलावा जितने भी आम आदमी है, कोई भी आम आदमी है, चाहे वो किसी भी पोस्ट पे काम कर रहे हो, उससे कोई मतलब नहीं है, सभी को पैसा लगेगा। और आपको एक और बात बता दूं कि ये अनिवार्य नहीं है। मैंने आपको बताया कि महत्वपूर्ण है, लेना जरूरी है, लेकिन अनिवार्य नहीं है। सरकार की तरफ से ऐसा कोई भी अभी दबाव नहीं बनाया गया है कि आपको लेना ही पड़ेगा, लेना जरूरी है, नहीं लेंगे तो फलाने काम नहीं होगा, ये काम बिगड़ जाएगा या कोई काम खराब हो जाएगा, ऐसा कोई भी अभी निर्देश नहीं है। अभी आपके इच्छा पर है, अभी आपको स्वेच्छा पर है, आप ले भी सकते हैं पैसे देकर, नहीं भी ले सकते हैं। आपको खुद लेना जरूरी है, लेकिन सरकार की तरफ से आप पर कोई भी किसी प्रकार का प्रेशर नहीं है। आगे हो सकता है, आगे चल के हो सकता है अनिवार्य कर दिया जाए, कंपल्सरी कर दिया जाए, लेकिन फिलहाल ऐसा अभी जो दस अप्रैल से स्टार्ट किया गया है इस पर कोई दबाव नहीं है। सिर्फ कहा गया है कि जिनका भी नौ महीना हो गया हुआ है, दोनों डोज लिए हुए, वो ले सकते हैं, और जिनका नौ महीना नहीं हुआ है तो नौ महीना होते वो ले सकते हैं। वैसे तो मैं कानून की जानकारी देता हूँ, मोटिवेशनल बातें बताता हूँ, बहुत सारी योजना की जानकारी देता हूँ, सरकारी योजना का, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, बैंकिंग से रिलेटेड बात बताता हूँ, इंश्योरेंस से रिलेटेड बात बताता हूँ, सब कुछ बताता रहता हूँ। लेकिन कभी कभी इस तरह की न्यूज आ जाती है, इस तरह की बातें आ जाती है जिसे बताना मैं जरूरी समझता हूँ, इसीलिए इस वीडियो को बनाया हूँ। आप मेरे सब्सक्राइबर है, पहले से सब्सक्राइबर है तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ। लेकिन आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं कर रखा है मेरे चैनल को और इसी प्रकार से नया नया नॉलेज चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में बेल घंटी है उसका भी दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो आप ही के मुद्दे पर होगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।